दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप ख़राब Room heater को आसानी से रिपेयर करना सीख सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। कैसे करना है वीडियो को देखिए, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करना। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये ज़रूर लिखना कमेंट में। देखिए, ये महाराजा वाइट लाइन कंपनी का है और इसमें जो Rod है वो ख़राब है, तो ठीक कैसे होंगी वीडियो स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। सबसे पहले इसमें हमें इस हीटर के सारे स्क्रू खोलने होंगे। सभी का तरीका अलग-अलग होता है। इसमें जस्ट टॉप और बॉटम में दिए गए हैं स्क्रू, तो इनको खोल के हम इसके पूरे सर्किट को देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्क्रू खोल लिया है, दोनों साइड के स्क्रू खोलने होंगे तब जाके ये साइड के जो पैनल कवर्स होंगे वो खुलेंगे। और इसके बाद वायर्स वगैरह इसमें एक सही से देख लीजिएगा और स्विच वगैरह भी देख लीजिएगा। अब देखिए ज़्यादातर ये हीटर में Rod की ही प्रॉब्लम्स आती हैं, यानी कि जो इसमें Rod लगी हुई है उनकी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो यहाँ पर ये दो Rod इसमें है, तो ये 400-400 वोट की होती है, यानी कि 800 वोट का हीटर है। तो सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे Rod को। तो Rod को चेक करने के लिए आपको सीरीज बल्ब की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो सीरीज बल्ब इस तरीके से आप लीजिएगा और दोनों Rod पे लगा के चेक करना है। ये वाली Rod टेस्ट कर ली और ये भी टेस्ट करना है। दोनों Rod ख़राब है, कंफर्म हो गया। अब ये Rod है ना, इसका एक प्लस पॉइंट होता है, ये Rod आसानी से रिपेयर हो जाती है। जी हाँ, Rod change करने की जरूरत नहीं पड़ती, ये रिपेयर हो जाती है। कैसे रिपेयर करना है वो इस वीडियो में आप ध्यान से देखना और समझना। आ, वैसे वीडियो को मैं दुकान पे शूट किया हूँ तो थोड़ा सा कुछ पार्ट वगैरह आपको सही से नहीं दिखाई दे सकता है, लेकिन मैं समझा दूंगा। यहाँ पर वॉइस बाद में डब कर रहा हूँ तो समझा दूंगा। फिलहाल यहाँ पर देखिए कै, कैसे आपको ये Rod को ठीक करना है। आप यहाँ पर देखिए, सबसे पहले Rod के साइड में दो स्क्रू आपको मिल रहे होंगे, उन स्क्रू को आप हटा के Rod को पहले फ्री कीजिए। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना पड़ेगा, लॉक वहाँ पर लगे हुए हैं तो लॉक खोलने हैं, दोनों साइड को लॉक खोलने हैं। लॉक खोलने के बाद आपको Rod बाहर निकालनी है। हम बारी बारी से दोनों Rod को रिपेयर करेंगे। तो किस तरीके से आपको यहाँ पर करना देख लेना। आपको अगर प्रॉब्लम हो रही है तो बाहर की जाली भी खोल सकते हैं। इसमें जाली थोड़ा सा टाइट थी तो जाली खुल नहीं पाई मेरे से, तो मैंने Rod को ऐसे ही बाहर निकाल लिया। और आपको लग रहा होगा कि Rod के अंदर गैस होती, तो इस Rod के अंदर गैस नहीं होती, ये एलिमेंट वाले Rod होते हैं। तो ये देखिए इसके अंदर एलिमेंट है, वो एक सिरे से टूटा हुआ हल्का, तो दोनों सिरों में से किसी एक सिरे से एलिमेंट टूटा हुआ रहता है। वैसे बीच से बहुत कम रहता है, साइडों में जोड़ होते हैं, इसकी वजह से एलिमेंट टूट जाता है। तो उस एलिमेंट को आपने जोड़ना है दूसरे सिरे से। किस तरीके से जोड़ना है, पहले आपको एलिमेंट Rod के अंदर से फंसाना है और उसके बाद साइड में आपको एक स्क्रू और मिल रहा होगा दूसरी तरफ, जिस साइड से एलिमेंट टूटा है उसको आप स्क्रू को खोलिए और उसके अंदर से आपको ये पुराने एलिमेंट का ये जो टुकड़े फंसे हुए वो निकालने हैं और उस एलिमेंट को जिसको आपने जोड़ना है वहाँ पर आपने हल्का सा वायर खींच के तब घुमाते। मैं थोड़ा सा कैमरा को चाहूँगा जूम करके दिखाना आपको। अब देखिए शायद आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ से मैंने फंसाया एलिमेंट को और दूसरे सिरे पर ये देखिए वायर मैंने खींची हुई है और इस स्क्रू पे उस वायर को घुमा लेना है। देखिए पूरी प्रोसेस मैंने काफ़ी जूम करके दिखाने की कोशिश करी है। कुछ कुछ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, बाकी एक दो बारी प्रैक्टिकल करेंगे तो समझ में आ जाएगा, क्योंकि बिना प्रैक्टिकल के कोई भी चीज़ पॉसिबल नहीं है सीखना। तो मैं बस एक गाइड के तौर पे आपको समझा रहा हूँ एक वीडियो के माध्यम से, ताकि आप लोगों की हेल्प हो जाए, क्योंकि ये एलिमेंट और ये Rod आसानी से मार्केट में अगर आपको नहीं मिल पाए तो आप ये कर सकते हैं, वरना नई Rod भी आप रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी। बाकी मैंने रिपेयर करने का तरीका इसमें बताया है। तो मैंने Rod जोड़ के स्क्रू लगा के उसमें कस लिया है। और फिर से क्लियर कर दूं, ये गैस वाले आ, नहीं होते हैं, जो ये Rod होती है ना गैस वाली नहीं होती है। इसमें तीन टाइप की आती हैं, एक होती गैस वाली, एक होती है नॉन गैस वाली, ठीक है। इसमें गैस नहीं होती। काफ़ी लोग समझ रहे होंगे कि किनारे से खोल दी अब गैस लीक होगी तो ये कैसे चलेगा। तो ये एलिमेंट वाले होते हैं, गैस वाले नहीं होते हैं। तो गैस वाले के अंदर फिलामेंट होता है, ये एलिमेंट वाले होते हैं। इतना मैंने क्लियर कर दिया है। बाकी जैसे हमने इस Rod को निकाला था वैसे मैंने इसको फिक्स कर लिया है सही तरीके से। दोनों साइड से लॉक ज़रूर लगा लेना, अगर लॉक नहीं लगाएंगे तो ये डिसबैलेंस हो जाएगा। लॉक लगाने के बाद ये जो साइड से जो कैप खुल रही है ना वो थोड़ा सा फिक्स हो जाती हैं। तो लॉक लगाने के बाद जो स्क्रू आपने खोला था, कहीं पर भी प्रायर वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती, कहीं पर भी टेप लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, साइड में स्क्रू ही होते हैं, तो स्क्रू को ही आपने यहाँ पर कसना होता है। पहले लॉक को थोड़ा इस साइड पे लॉक का वो पत्ता नहीं था तो ऐसे ही मैंने दबा दिया, पहले से ही नहीं था, होता तो मैं उसके साथ में लगाता, बाकी ऐसे मैंने कर लिया है जैसे इसमें था। अब देखिए इसको लगाने के बाद आपको ये जो वायर्स के आपको दिख रहे हैं वो वायर लगानी है और आपको स्क्रू कस लेना है इस तरीके से। इसको थोड़ा सा टाइट कर लेना, ढीला मत छोड़ना, स्पार्किंग की वजह से ये वायर हीट हो सकती है, तो स्क्रू को टाइट ज़रूर रखना। तो स्क्रू टाइट कर लिया है। अब यहाँ पर आ, मैं प्लायर की भी हेल्प लूँगा थोड़ा सा और टाइट करने के लिए इसे, तो टाइट हो चुका है ये। चलिए एक Rod रिपेयर हो गई है। अब बारी है दूसरी Rod को रिपेयर करने की, तो वीडियो को स्किप करके मैं <clears throat> दूसरी Rod को रिपेयर कर लूँगा, ठीक है। तो फ़िलहाल पहले मैं उस साइड के भी स्क्रू को कस लेता हूँ सही तरीके से, और इसको रिपेयर करना आसान है, इस Rod को रिपेयर करना, ठीक है। और ये नई Rod <clears throat> अगर आप रिप्लेस करते हैं तो अगर वो ओरिजिनल है तभी वो लंबा चलेगी, वरना पुरानी वाली को ही रिपेयर करेंगे तो बेटर परफॉर्मेंस देगी, क्योंकि ओरिजिनल वाली आपके हीटर के ही साथ में लगी हुई आती है। बाद में जो होती है उसमें थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा होती है और हीट कम होती अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो मैं एक बार चेक कर लूँ कि Rod जो मैंने रिपेयर करी है वो काम कर रही कि नहीं। काफ़ी बार क्या होता है कि वायर वगैरह की भी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो मैंने डायरेक्टली ही Rod चेक करी, वायर्स वगैरह कुछ चेक नहीं करी, तो Rod की ही कमी। हाँ, Rod ये वाली बिल्कुल जल रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं सामने, आ, बिल्कुल सही तरीके से काम कर रही है, सक्सेसफुल तरीके से ये हमारा काम हुआ। अब आ, इसको मैंने ऑफ़ कर लिया है। अब यहाँ पर दूसरी Rod हमने चेक करनी है, उसको तो मैंने रिपेयर कर लिया दूसरी Rod को। आ, अब मैं इसमें साइड में एक स्क्रू और कसूँगा, क्योंकि दूसरी Rod का एक वायर मैंने निकाला हुआ था, वो लगाना भूल गया मैं, उसको मैं लगा लेता हूँ और दूसरी Rod भी हाथों हाथ आपको चेक करवा के वीडियो को छोड़ दूँगा। तो दूसरी Rod में भी वही एलिमेंट साइड से टूटा था, उसको मैंने जोड़ दिया। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर एलिमेंट बीच से कहीं टूटा हो तो आप दूसरी Rod डाल देना, ये क्लियरली आप समझ लेना। अगर Rod का जो है एलिमेंट साइड से टूटे हों स्क्रू के पास से तो जोड़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। बीच से टूटा हो तो मत जोड़ना, वरना Rod ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी। ये देखिए दूसरी Rod भी ओके यहाँ पर चल रही है। अब मैं दोनों Rod को साथ में चला के आपको दिखाऊंगा, स्विच ऑन कर लेता हूँ। हाँ देखिए दोनों Rod प्रॉपरली चल रही हैं और बाकी वही हल्की ब्राइटनेस और हीट ज़्यादा इसमें मिलती है जो ओरिजिनल Rod कंपनी के द्वारा लगाई जाती है। हमारी वीडियो थोड़ा सा लंबी थी, लेकिन मैंने क्लियर कोशिश करी है आपको समझाने की, दिखाने की। बाकी इसको मैं पैक कर लूँगा जैसे मैंने खोला था, साइड के पैनल लगा के इसको कर लूँगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक।